अब शामल करते हैं पाक पतन से फरीद अमद फैज की रिपोर्ट के मताबक पाक पतन शरीफ नगिना चौक में पीटी आई का जलसा बड़े जोशो खरोश से मनाया गया पीटी आई के और काफली के इस मश्तरका जलसे में शरीक कारकुनान का हजूम और जोशो जजबा काबल तहसीन है इस जलसे को पीटी आई के सदर पर घर्दल अजीज शक्सियत जनाब मौतरम रियाज अर्शद खान न्याजी साहब ने लीड कर रहे थे और इस जलसे में मज़ीद शुमूलियत के लिए रेलियों की सूरत में अपने अपने हलकों से कारकुनान अपने लीडरो के हमराश शरीक हुए जिन में हर्द रजसी शक्सियत जناब रहना कामरान रशीजत साब और जनाब मोहतरम मलक मुहम्मद अफजल साब ने अपने कारकुनान के साथ शिर्क्त की और इस जलसे को मजीद चार चांद लगाने के लिए अर्दल अजीज शक्सिय जनाब मुहतरम दिवान पीर फरीद अदिन चिश्टी साब काफली ने बड़े पेमाने पर अपने कारकुनान के साथ इस जलसे में शिर्कत की और खिताब करते हुए जनाब मुहतरम सदर पीटी आई पाकवतन शरीफ रियाद अर्शिद खान लिया और कहा के वो वक्त जूर नहीं के जब दुबारा साफ और शफाव अलेक्शन होगे तो इन्शालला ताला हमारी कोशिश रंग लाएंगी और दुबारा हकूमत पीटी आई की होगी और हमारा वजीर आजम इन्शालला अमरान खंड्याजी होगा अलहंदुल्ला गुरकी अस्ताल लाहौर में कैंसर के मरीजों का एलाज साइबर नाइफ के जरीए शुरू कर दिया गया है गुरकी अस्ताल गुजशता कई दहाईयों से गरीब मरीजों को इलाज की मुफ्त सहुलियात फराहम कर रहा है आईए आगे बढ़िये और अपनी जकात वतियात देकर जिन्दगी से मायूस लोगों के चेहरों पर मुस्कुराहटे विखेरने में गुर्की अस्टाल का साथ दे